हेलो गाइस वेलकम बैक तो माइ न्यू वीडियो आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज की जो मैं वीडियो बना रही हूं वो बना रही हूं फोन के इस कवर पे पेंटिंग तो मेरे पास बहुत से पुराने कवर पड़े वे थे फोन के तो वो खराब हो चुके थे उनको करने का फिर से मलनी करता है तो मैंने सोचा क्यों न हम उन में से एक को ही कस्टमाइज करें तो ऐसे वीडियो में बने रही हैगा अगर आप चैनल पे नए हूं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए इस के स्टार्टिट कवर को पेंट करने से पहले मैं अपना बेस जो है वो ज अब यहां पर मैं अक्रेलिक कलर्स ले रही हूं इसका मजेंटा कलर ले रही हूं और उससे मैं फ्लोरल डिजाइन बनाना शुरू करूंगी मैं सोच रही हूं कि इससे थोड़ा कलरफुल बनाऊ तो चलिए फटफट से मैं थोड़े फ्लावर्स बना लेती हूं अब बारियत आती है डिटेलिंग की तो अब मैं परपल कलर से थोड़ी फ्लावर को जो है वो डिटेलिंग दूंगी ऐसे ही मैं बाकी फ्लावर्स की भी डिटेलिंग कर लूंगी डिटेलिंग करने से जो है हमारी पेंटिंग और ही कुछ अलग दिखती है और ज्यादा सुन्दर लगती है अब मैं ग्रीन कलर से कुछ लीफ्स पना लूंगी अब मैं लीफ्स को भी डिटेलिंग देलूंगी ब्लैक अक्रेलिक कलर से अब मैं अपनी पेंटिंग को जो है सेफ कर लूंगी ताकि मेरी पेंटिंग कभी खराबना हो इसलिए मैं यहाँ पे वार्णिश ग्लॉस का जो है एक कोट अपलाए कर रही हूँ आपको यह कोट तभी अपलाए करना होता है जब आपकी पेंटिंग जो है जो आप पेंट किया है आपने वो अच्छी तरह से ड्राय हो चुका हो किये रहा हमारा फाइनल आउटकम मुझे तो यह बहुत प्लेटी लग रहा है मैं तो काफी सैटिस्फाय हूँ इस कवर से तो अगर आपको यह कवर अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मुझे अपना रिव्यू ज़रूर दीजीगा तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन से जलती तो यह फोन केस बहुत प्रिटी लग रहा है क्योंकि मैंने कभी फ्लोरल प्रिंटिंग कहीं ट्राय नहीं की, कभी किसी चीज पर ट्राय नहीं की, तो मैं तो इस केस पून कवर को तो यूज करूंगी, आप भी मुझे अपने सजेशन से जरोर बताइएगा कि आपको यह पून केस कवर कैसा लगा, तो मिलते हूँ आपको एक और नए वीडियो के स तिल दे, बबाए!